तो भैया देखिए, आज बात करेंगे टॉपिकली शैम्पू के बारे में, जो कि कई जगह काम आता है। इसके बारे में ये जानेंगे कि इसको किस तरह से लगाएं, इसका रिजल्ट कम मिलता है, इसको दिन में लगाएं या रात को लगाएं या वीक में लगाएं, नहाने से पहले लगाएं या बाद में लगाएं, क्या साइड इफेक्ट करता है, क्या इसका कोई फ़ायदा भी है, कौन कौन सी बीमारी में काम आएगा। वीडियो पूरा देखेगा, सब कुछ जानेंगे candid tv सॉल्यूशन के बारे में, या कह सकते हैं शैम्पू के बारे में, या कह सकते हैं सस्पेंशन के बारे में, लिक्विड के बारे में, भैया कुछ भी कह लो, candid tv के बारे में जानेंगे। तो भाई candid tv एक ब्रांड आता है ग्लिनमर कंपनी का, जो कि जानी मानी अच्छी कंपनी है। और दोस्तों खासकर इसके जो टॉपिकली ब्रांड आते हैं ना, जैसे कि ऑइंटमेंट आते हैं, क्रीम आते हैं, शैम्पू आते हैं, तो वो खासकर इसके ब्रांडेड होते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देते हैं। लेकिन देखिए थोड़ा महंगा आता है, पिचहत्तर एम एल का करीब करीब ये आपको तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास मिलेगा। लेकिन अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, हर जगह मिल जाता है। लेकिन मिलने का मतलब ये नहीं कि आप लेके यूज कर लो, वीडियो में सिर्फ इंफॉर्मेशन देने के लिए ही बनाया है। ये तभी यूज करना जब आपके डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर ने, स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने या फिर फिजिशियन डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया हो, तभी यूज करना दोस्तों। ऐसे नुकसान भी कर सकता है, ध्यान रखिएगा। अब बात लेते हैं भाई ये क्या आता है। तो ये जैसा मैंने कहा, ये शैम्पू आता है, चंपी करना पड़ता है, ठीक है, सर में, खोपड़ी के ऊपर, स्काल के ऊपर लगता है, लेकिन साथ में ये स्किन के ऊपर भी लगता है, जो भी ये जानेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इसके अंदर दो तरह की दवाइयाँ आती है, पहले उसको समझ लेते हैं, उसको समझ लिया तो आपको वीडियो ईजिली समझ में आ जाएगा। तो पहली दवाई इसके अंदर आता है क्लोट्रिमाजोल, जो कि एक एंटी फंगल दवा होती है, यानी उन फंगस को मारकर ये दवा काम करती है जो कि फंगल इन्फेक्शन में कन्वर्ट हो गया है। दूसरा दोस्तों इसके अंदर आता है सेलेनियम। तो भाई सेलेनियम आप जानते हैं मिनरल होता है, ये ना स्किन को रीजॉइंट करने का काम करता है, स्किन को हीलिंग प्रोवाइड करने का काम करता है, स्किन को डैमेज होने से रोकता है, और जो स्किन डैमेज हो चुकी है उनके जो डेड लेयर होती है, जो डेड सेल्स होते हैं, उसको रिमूव करके नए सेल्स बनाने में डेवलप करता है और स्किन को इन्हेंस करता है, जलन को कम करता है, साइड इफेक्ट को कम करता है। तो भाई इसके बारे में अभी समझेंगे। तो सेलेनियम एक मिनरल होता है, काफ़ी ज़रूरी है, काफ़ी अच्छा मिनरल होता है। तो दोस्तों पहली प्रॉब्लम आती है फंगल इन्फेक्शन, कहाँ पर? खोपड़ी के ऊपर। देखिए कई बार ना फंगल इन्फेक्शन खोपड़ी भी हो जाता है, कैसे पता चलेगा? देखिए जहाँ पर ये जो होता है ना, वहाँ पर हो सकता है आपको डेंड्रफ बनने लगे। तो दोस्तों डेंड्रफ जो होता है ना, वो फंगल इन्फेक्शन ही होता है एक तरह का, ठीक है। सारे नहीं होते लेकिन ज़्यादातर होते हैं कि फंगल इन्फेक्शन ही होते हैं, वो इसलिए बार बार में आते जाते रहते हैं। तो वो फंगी के कारण होता है, फंगी पनप जाता है वहाँ पर, जो कि इन्फेक्शन करता है, जो कि आपको डेंड्रफ के रूप में आ रहा है। लेकिन उसमें एक फ़र्क होता है, वो पीला रंग का दिखता है, ठीक है। तो वो पीला पीला जब दिखता है ना, वो डेंड्रफ जो है ना पीला पीला, वो एक फंगी है, वो इन्फेक्शन कर रखा है वहाँ पर। तो उस उन फंगस को मारता है क्लोट्रिमाजोल।
इनके अलावा कई बार ये होता है कि बड़े बड़े फाले से हो जाते हैं, दाफड़ से हो जाते हैं, जिनके अंदर खून आता है, ईचिंग चलती है, सूजन रहता है, रेडनेस रहता है, जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे होंगे। तो ये भी एक फंगल इन्फेक्शन है जो खोपड़ी के ऊपर ज़्यादातर होता है। ये कानों के आसपास, पीछे की साइड में, माथे की वो अगली साइड में, कहीं पर भी हो सकता है, ऊपर वाली खोपड़ी में कहीं पर भी हो सकता है। तो ये फंगस है जिसके कारण ये इन्फेक्शन हो रहा है, तो उनको मारता है क्लोट्रिमाजोल। दोस्तों दूसरी प्रॉब्लम आती है टीनिया वर्सिकुलर। अब भाई ये क्या होता है? तो ये एक स्किन इन्फेक्शन ही होता है जो कि फंगस के कारण ही होता है। इसके अंदर दोस्तों व्हाइट कलर के ना व्हाइट पैच से बन जाते हैं, ठीक है, पीले पीले रंग के, जिसके अंदर खुजली चलती है, दर्द भी होता है। और ये देखा गया कि कंधों के आसपास देखने को मिल सकता है, छाती के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी बड़ा एरिया ये कवर कर लेता है। ये फंगी होते हैं जो कि फंगल इन्फेक्शन के रूप में वाइट पैच के अंदर ये बने हुए हैं, तो वहाँ पर लगाने का भी आता है। इनके अलावा दोस्तों बात करूँ तो डेंड्रफ की प्रॉब्लम है। जी हाँ, अगर डेंड्रफ है आपको, फंगल इन्फेक्शन वाला डेंड्रफ नहीं, नॉर्मल डेंड्रफ, तो डेंड्रफ को कम करने का भी ये काम करता है। तो एंटी डेंड्रफ शैम्पू भी आप इसको कह सकते हैं, एंटी फंगल भी कह सकते हैं, दोनों कह सकते हैं। अब बात करते हैं भाई इसको कब लगाएं, किस तरह से लगाएं, रिजल्ट कब देगा। तो दोस्तों इसका जो ट्रीटमेंट ना करीब करीब एक मंथ, डेढ़ मंथ, दो मंथ तक जा सकता है। और इसका यूज़ करने का जो तरीका नहीं, सभी प्रॉब्लम में अलग अलग होता है। अगर आप स्किन के ऊपर लगा रहे हो तो दिन में दो बार लगाना पड़ सकता है, या हो सकता है एक बार लगाना पड़े। ये भी होता है कि प्रॉब्लम कम है तो दो तीन दिन से एक बार लगाना पड़े। लेकिन स्किन के ऊपर लगाने के लिए आप रोज़ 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 डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेंगे। और अगर आप खोपड़ी के ऊपर लगा रहे हो, डेंड्रफ के लिए लगा रहे हो, तो हो सकता है कि तीन दिन में एक बार हो, हफ्ते में दो बार हो, या हफ्ते में एक बार हो, या एक दिन छोड़ के एक दिन हो। तो ये भी होता है, कम प्रॉब्लम है तो हफ्ते में एक बार होगा, फिर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो हफ्ते में दो बार होगा, अल्टरनेट डे भी हो सकता है, या तीन दिन में एक बार भी हो सकता है। तो देखिए कई बार ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर रोज़ाना भी हो सकता है। तो सब कुछ डिपेंड करता है आपके अपने डॉक्टर के ऊपर, आपको क्या प्रॉब्लम है, किस टाइप की प्रॉब्लम है, कितनी ईचिंग चल रही है, कितनी रेडनेस है, कितना फंगल इन्फेक्शन फैला हुआ है, सब कुछ देखना पड़ता है। तो इस तरीके से लगता है। और नहाने से पहले अच्छे से आपको मसाज करनी है, रगड़ना है नहीं, अच्छे से जड़ों तक जाना चाहिए। तो उसके बाद आप धो के वॉश कर सकते हैं गर्म पानी से। तो कम से कम आधा पौने घंटा तक आपको सर में लगा के रखना है, जिससे कि आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सके। अब बात करते हैं भाई ये क्या साइड इफेक्ट कर सकता है। तो देखिए एक साइड इफेक्ट तो यही कर सकता है कि मान लो जी ये लगाने के बाद थोड़ा रेडनेस हो जाए, थोड़ी जलन होने लगे आपको, थोड़ी ईचिंग बढ़ जाए। इनके अलावा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत ही कम चांस में होता है, फ़ायदा ही करता है। अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो डॉक्टर के पास जाके आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था candid tv shampoo या लोशन के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत।